हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। और सबसे पहले आप सभी को happy seventy fifth Independence Day. Hope करते हैं आज आप सभी लोग एंजॉय करो और फैंटेसी में भी हम लोग एंजॉय करें। तो आज हम बात करने वाले हैं आयरलैंड वर्सेस अफगानिस्तान के बीच में जो फोर्थ टी ट्वेंटी का मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। फुल प्रीव्यू लेके आए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आप खुद से अपनी टीम बना पाएंगे, किसी की टीम कॉपी करने की नीड नहीं पड़ेगी। ये जो ग्राउंड है वही बेलफास्ट का ही ग्राउंड है, जहां पर ओवरऑल ये एक डिसेंट विकेट, अगर आप ओवरऑल रिकॉर्ड देखेंगे इंटरनेशनल क्रिकेट का तो एक डिसेंट विकेट है। बट रिसेंट के अगर आप कुछ मैचेस देखेंगे, जैसे तीन मैच इसी सीरीज़ के जो खेले गए, इस मैच में रन्स बने, ये मैच में अफगानिस्तान कॉलेज कर गई थी जिसके वजह से उतने अच्छे रन्स नहीं बन पाए, बट यहाँ पे फिर से रन से फिर से रन्स बने, यानी कि रन्स यहाँ पे बन रहे हैं। बट वही चीज़ है कि अगर टीम खुद ख़राब खेलेगी तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं। बात करें स्पिनर और पेसर्स की तो पाँच और पाँच दस और तीन तेरह विकेट स्पिनर्स ने तीन मैच में, तो पेसर्स ने पाँच और आठ पाँच तेरह और नौ बाईस विकेट पेसर्स ने लिए हैं, यानी यहाँ से तो ओवरऑल बैलेंस्ड है, ठीक है। इससे पहले भी तो कंक्लूज़न यही निकलता है कि बल्लेबाजों के लिए ठीक विकेट है अगर बल्लेबाज खुद ख़राब ना खेले तो। और स्पिनर और पेसर्स की बात करें तो दोनों ही ऑलमोस्ट, देखो पेसर्स वैसे भी ज़्यादा रहते हैं, स्पिनर्स कम रहते हैं, तो तेरह विकेट पेसर्स और बाईस विकेट स्पिनर्स ने लिए, तो ओवरऑल एक बैलेंस्ड ही विकेट है, ठीक है। बॉलिंग डिपार्टमेंट से इसके अलावा जुलाई 2022 में यहाँ पे कुछ मैचेस खेले गए थे, वो भी सेम चीज़ है, अगर आप देखना चाहते हो डिटेल में तो आप देख सकते हो, ठीक है। अब हम हेड टू हेड टीम की बात करते हैं तो head to head team record की, तो इक्कीस मुकाबले खेले गए, छः आयरलैंड है, अफगानिस्तान ने पंद्रह जीते हैं। दोनों टीम के बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख लो, आयरलैंड की टीम ने दो जीते हैं, एक हारे हैं, अफगानिस्तान की टीम ने एक ही जीता है, दो हारे हैं। इनकी टीम में लेफ्ट हैंडर्स हैं दो, इनकी टीम में राइट हैंडर्स हैं मैक्सिमम। ये सारी चीज़ें आप नोटिस करते हुए चलना, क्योंकि ये कौन कितने ओवर बॉलिंग डालेगा वो काम आ जाता है। जैसे यहाँ राइट हैंडर्स हैं तो यहाँ लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स यदि कोई खेलता है तो वो अच्छा खासा ओवर डाल सकता है। और अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो दो लेफ्ट हैंडर है तो इनके सामने ऑफ स्पिनर अगर कोई है तो डाल सकता है, बट अभी के लिए इनकी टीम में ऑफ स्पिनर कोई नहीं है, पॉल स्टर्लिंग है तो वो बॉलिंग डाल नहीं रहे। ओके, अब आयरलैंड की playing eleven with recent score अगर हम बात करें तो यहाँ पर पॉल स्टर्लिंग पहले इंपॉर्टेंट है, टकर इंपॉर्टेंट है, Tector, Campher, Dockrell, Mark Adair and Joshua Little, ये लोग इंपॉर्टेंट है। बट बालबिर्नी फॉर्म में आ चुके हैं, लास्ट मैच को छोड़ दिया जाए तो उससे पहले दो मैच में स्कोरिंग की हुई है इन्होंने, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अब फॉर्म में आ चुके हैं तो इनको भी आप लोग कंसिडर कर सकते हो। डिलानी लगातार बॉलिंग डाल रहे हैं चार चार ओवर की। आ, ये लोग दो लोग नए खेले थे, फिनो हैंड ने अच्छा खासा छत्तीस रन भी बनाया था लास्ट मैच में।
अब देखो इनके टीम से जो अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग डालते हैं और जो डेथ में आते हैं, ओपन बॉलिंग कर रहे हैं जोशुआ लिटिल, मार्क अदर जी हूँ में, डेथ में जोशुआ लिटिल, मार्क अदर जी हूँ में आए थे। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इनकी टीम से अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग कौन डालता है, जोशुआ लिटिल, मार्क अदेयर, ये लोग का ठीक ठाक ओवर है और जी डिलानी अच्छा खासा ओवर डाल रहे हैं। उसके बाद कर्टिस कैम्पर शेयर करते हैं, जी हुमे ने ठीक ओवर डाला, एफ एन ने अच्छा ओवर डाला है। डॉकरेल अगर ज़रूरत पड़ेगा तो बॉलिंग खेलते हैं तो बॉलिंग डाल सकते हैं, ठीक है, सॉरी खेल तो रहे हैं ये, बॉलिंग डाल सकते हैं अगर ज़रूरत पड़ी तो। आयरलैंड टीम के प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लेते हैं कौन इंपॉर्टेंट है स्टैट्स वाइज। अभी जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पे हम ये देखेंगे कि प्लेयर वाइज सिचुएशन वाइज कौन इंपॉर्टेंट है। अभी आप स्टैट्स वाइज देखते हुए चलना किसका स्टैट्स अच्छा है। वैसे इन दोनों का ही स्टैट्स अच्छा नहीं है, बट लॉक एड टकर का फॉर्म काफ़ी अच्छा है। बैट्समैन सेक्शन में आयरलैंड टीम का हैरी टेक्टर और पॉल स्टर्लिंग, ये लोग का स्टैट्स अच्छा है। इवन बालबिर्नी भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, फॉर्म में आ चुके हैं, बट स्टैट्स तेईस का एवरेज है, थोड़ा सा डिसेंट है। ओके, ऑलराउंडर सेक्शन में कर्टिस कैम्पर का स्टैट्स अच्छा है, बट यहाँ से डिलानी अच्छा खासा बॉलिंग डाल रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट पिक हो जाता है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। ओके, अब यहाँ पे देखो बॉलिंग सेक्शन में इनकी, तो यहाँ पर Craig Young, Mark Adair, Joshua Little, ये तीन इंपॉर्टेंट है, बट फिनो हैंड को खिलाया गया और इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया। डोमेस्टिकली इनका परफॉर्मेंस आप देख ही सकते हैं यहाँ पे। अब देखो इसके अलावा फाइनल जो भी कुछ चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा, तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में दिया गया है, तो जल्दी से जाइए और टेलीग्राम से जुड़ जाइए। अफगानिस्तान की playing eleven with recent score की बात करें तो जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है जजाई, गुरबाज, नजीबुल्लाह जदरान, मोहम्मद नबी, रशीद खान, नवीन उल हक, मुजीब और फारूकी। बट अब इनकी टीम में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, घनी पहले वन डाउन आ रहे थे घनी, अब लास्ट मैच में इब्राहिम जदरान को प्रमोट कर दिया गया, चूँकि ये दोनों ने अच्छी शुरुआत दी थी इस वजह से। अगर जल्दी विकेट गिरेगा तो गनी ऊपर आ सकते हैं, और अगर फिर से ये लोग ने अच्छी शुरुआत दी तो फिर ये लोग अपने हिटर्स को प्रमोट कर देंगे, ये चीज़ें ध्यान रखना। तो ये दोनों का बैटिंग पोजीशन डाउटफुल में रही रहेगा। अब एक चीज़ और, लास्ट मैच में फजल हक फारूकी ने पूरे ओवर नहीं डाले थे, तो ये एक डाउटफुल रहेगा। मैंने पूरा लाइव मैच नहीं देखा था, तो अगर ये इंजर्ड होंगे तो नहीं खेलेंगे, अदरवाइज़ खेल सकते हैं। लास्ट मैच इनकी टीम जीत गई थी ऑलरेडी, जीता जीता मैच था, तो शायद ये लोग आ, ऐसा हो सकता है कि पार्ट टाइमर को चांस दे रहे हो, ये भी चीज़ हो सकता है। लास्ट मैच इसके परफॉर्मेंस इनके नाम के आगे लिखे हैं, गुरबाज ने 53 का स्कोरिंग किया, जदरान ने 36 का स्कोरिंग किया, जदरान ने नजीबुल्लाह जदरान ने बयालीस का, और ये इब्राहिम जदरान ने, ध्यान रखना, ठीक है। फारूकी ने दो विकेट लिए थे, मुजीब ने दो विकेट लिए थे, नजीब नवीन उल हक ने तीन विकेट लिए थे। अब इनके जो ओपन बॉलर हैं फारूकी, मुजीब, नवीन उल हक, उमर जई, ये लोग किसी को भी लेके आ जाते हैं, और डेथ में नवीन उल हक कन्फर्म है। उसके बाद लास्ट मैच में रशीद खान और उमर जई आए थे, बट अगर यहाँ से फारूकी खेलते हैं, फारूकी डेथ में आएंगे अगर खेलते हैं तो। लास्ट मैच में सिर्फ दो ही ओवर डाला था, पता नहीं क्यों, बट इनकी टीम से फारूकी और नवीन उल हक, रशीद खान, ये लोग ठीक ठाक ओवर डालते हैं। मुजीब कभी कभार शेयर करते हैं, अदरवाइज इनके चांसेस ज़्यादा है अच्छे खासे ओवर डालने के। उसके बाद नबी और उमर जई शेयर करते हैं, तो ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है।
कि कौन कितने ओवर डाल सकता है। उसके अलावा इनके टीम के प्लेयर वाइज स्टैट्स अगर हम देखें तो गुरबाज का यहाँ से स्टैट्स अच्छा है। उसके बाद साइदी तो खेल नहीं रहा, जजाई, नजीबुल्ला जदरान, उस्मान गनी, ये लोग का रिकॉर्ड अच्छा है। इब्राहिम जदरान ने डोमेस्टिकली ठीक ठाक स्कोरिंग किया हुआ है, अभी इन्होंने अपने आप को प्रूफ भी किया है दो बार स्कोरिंग करके, लेकिन इनका बैटिंग पोजीशन फिक्स नहीं है इब्राहिम जदरान का। इनके ऑलराउंडर सेक्शन में से मोहम्मद नबी इंपॉर्टेंट है। करीम जन्नत और अजमतुल्ला उमरजई स्टैट्स तो ठीक ठाक रखते हैं, लेकिन इन लोगों को कभी मौका मिलता है कभी नहीं मिलता है। अभी सिर्फ आप स्टैट्स देखते हुए चलो, हम आगे बात करेंगे हर एक प्लेयर के बारे में। उसके बाद इनके बॉलिंग सेक्शन में से हर एक बॉलर इंपॉर्टेंट है, सबका स्टैट्स अच्छा है, तो इसलिए मैंने किसी के नाम के आगे येलो येलो कलर से मेंशन नहीं किया किसी को, रीज़न इन सबका ही स्टैट्स अच्छा है, तो ये चीज़ ध्यान देते हुए चलना। अगर कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो उसका स्टैट्स ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं वैसे तो, बट फिर भी आप देखना चाहते हो तो देख सकते हो। हेड टू हेड स्टैट्स की बात करते हैं तो जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती है तो किसका रिकॉर्ड अच्छा है प्लेयर वाइज। तो अफगानिस्तान की तरफ से बैट्समैन की बात करें, जजाई का रिकॉर्ड 69 का एवरेज है, नबी का 33 का, जदरान नजीबुल्ला जदरान 32 का, उस्मान गनी 32 का और रहमान गुरबाज 35 का। अब देखो यहाँ से एक चीज़ कि अफगानिस्तान के जो प्लेयर्स हैं उसमें चलो मैं आपको आगे बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखना आयरलैंड की टीम की बात करें तो यहाँ से पॉल स्टर्लिंग का रिकॉर्ड अच्छा है एंड हैरी टेक्टर का रिकॉर्ड अच्छा है, ठीक है। हाँ, इसके अलावा जो और जब इनका और रिकॉर्ड है, जैसे हेड टू हेड जो ये मैच खेले हुए हैं अभी तीन मैच, वो भी हेड टू हेड रिकॉर्ड और वेन्यू रिकॉर्ड हो जाएगा। तो जो मैंने प्लेइंग इलेवन के आगे लिखा हुआ था जब अभी रिसेंट स्कोर दिखाया था, वो भी हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड है, लेकिन वो करंट सीरीज़ का और ये इस सीरीज़ से पहले का है, ठीक है, तो ध्यान रखना। आ, ये बॉलिंग से बात करें तो अफगानिस्तान की तरफ से रशीद खान, मुजीब रहमान और नवीन उल हक का रिकॉर्ड अच्छा है और यहाँ से बैरी मैकार्थी का रिकॉर्ड अच्छा है, ओके। अब वेन्यू स्टेट्स की बात करें तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आयरलैंड की टीम की तरफ से मार्क अदेयर और कुर्तस कैंपर का रिकॉर्ड अच्छा है। अफगानिस्तान के प्लेयर्स यहाँ खेले नहीं है, बट जो रिसेंटली खेले हुए हैं करंट सीरीज़ में उनके नाम के आगे जब हमने प्लेइंग इलेवन दिखाया था तभी दिखा दिया था। इसी तरीके से बॉलिंग का भी रहेगा और यहाँ पे आप देखेंगे तो आयरलैंड की टीम का बॉलर्स का जोशुआ लिटिल और पॉल स्टर्लिंग का रिकॉर्ड अच्छा है बॉलिंग से। थोड़ा सा प्लेयर्स का स्ट्रेंथ और वीकनेसेस देख लेते हैं। यहाँ पर Ireland batsman versus Afghanistan bowlers, तो पॉल स्टर्लिंग को नबी ने छः बार आउट किया है, मुजीब रहमान ने तैंतालीस गेंद में दो बार, नवीन उल हक ने बीस गेंद में दो बार और फारूकी ने इनको टी टेन में आठ गेंद में दो बार आउट कर चुके हैं। बालबिरनी को रशीद खान बावन गेंद में चार बार, मुजीब रहमान छब्बीस गेंद में तीन बार आउट कर चुके हैं। हैरी टेक्टर को कास अहमद ने एक बार आउट किया है, डॉकरेल को रशीद खान ने उनचास गेंद में दो बार, टकर को रशीद खान ने छियालीस गेंद में चार बार, मुजीब ने बीस गेंदों में दो बार आउट किया हुआ है। अब इसके अलावा जो हम बात करें Afghanistan batsman versus Ireland bowlers की, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जजाई बारह गेंदों में एक बार आउट हुए हैं बैरी मैकार्थी से, नबी इकतीस गेंद में दो बार आउट हुए हैं डॉकरेल से, गनी डिलानी से अठारह गेंद में एक बार, नजीबुल्ला जदरान जोशुआ लिटिल से चौबीस गेंद में एक बार, लेकिन इकतालीस रन भी बनाए हैं। बैरी मैकार्थी ने इनको ओडीआई में चवालीस गेंद में दो बार आउट किया। इसके अलावा एक एक बार आउट हुए हैं, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। अब हम चलते हैं टीम की तरफ, टीम सिलेक्शन की तरफ।
दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करते हैं। कोशिश करना जो आपको पीछे डेटा दिखाया गया और अब जो आपको प्लेयर के बारे में बताया जाएगा, हर एक चीज़ ध्यान में रखते हुए इनका रिकॉर्ड देखा, हेड टू हेड रिकॉर्ड देखा, रिसेंट फॉर्म देखा, करंट सीरीज के स्टैट्स देखे, पास्ट सीरीज के स्टैट्स देखे, का प्लेयर्स की स्ट्रेंथ और वीकनेसेस देखिए और आप प्लेयर का सिचुएशन वाइज एनालिसिस करेंगे, कब कौन सा प्लेयर अच्छा हो सकता है और क्यों अच्छा हो सकता है। तो ये सारी चीज़ों का कंक्लूजन निकाल के कोशिश करना खुद की टीम बनाए, क्योंकि वो हमेशा से आपके लिए बेहतर रहेगा, क्योंकि आप कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे, चाहे आप हारे या जीते। अगर आप टीम कॉपी कर रहे हैं तो एक चीज़ ध्यान रहे, हर एक प्लेयर के सिलेक्शन का पीछे का रीज़न ज़रूर जान लीजिएगा, नहीं तो बाद में आपको रिग्रेट फील होगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो गुरबाज को लिया हुआ है wicket keeping plus attacking batsman, हमेशा से ऐसे प्लेयर्स को और ओपन कर रहे हैं तो ऐसे प्लेयर्स को हमेशा से एक ठीक ठाक पिक रहता है। हालांकि थोड़े से हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, बट लास्ट मैच में अच्छा स्कोरिंग भी किया है और विकेट कीपिंग का भी एडवांटेज आएगा, तो मस्ट पिक रहेंगे। ग्रैंड लीग में कैप्टनसी ऑप्शन भी है। एल टकर अभी तो अच्छा स्कोरिंग कर रहे हैं, ऑलमोस्ट अभी कंसिस्टेंट स्कोरिंग किया है, विकेट कीपिंग कर रहे हैं और वन डाउन बल्लेबाजी अब ऑलमोस्ट फिक्स हो चुका है इनका, तो एक मस्ट पिक रहेंगे। उसके अलावा ये जो दोनों खेल नहीं रहे। यहाँ से पॉल स्टर्लिंग थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं इस टीम के अगेंस्ट, कुछ बॉलर्स हैं जो इनको अच्छा खासा परेशान करते हैं, एक तो ऑफ स्पिनर हो गए, इवन नवीन उल हक से भी अच्छा खासा परेशान हुए हैं। तो अभी के लिए इवन फजल हक फारूकी ने भी इनको दो बार आउट किया टी टेन में, तो अभी के लिए थोड़ा सा रिस्क रहेगा इनको लेना। लेकिन देखो ये अटैकिंग प्लेयर है और एनी टाइम एनी टाइम ये आपको अच्छा खासा स्कोर करके दे सकते हैं, बट अभी फॉर्म गड़बड़ चल रहा है और इस टीम के अगेंस्ट थोड़ा स्ट्रगल भी करते हैं, तो मैंने छोड़ दिया है। नजीबुल्ला जदरान मस्ट पिक रहेंगे, ये इनकी टीम के मोस्ट कंसिस्टेंट हिटर है और कंसिस्टेंट हिटर इसलिए बोला मैंने कि हिटिंग भी करते हैं और कंसिस्टेंट भी रहते हैं, वो एक इनके लिए इनकी टीम के लिए फ़ायदेमंद रहता है। टू डाउन से थ्री डाउन बल्लेबाजी करने आते हैं। बालबिरनी ये फॉर्म में आ चुके हैं, टेक्निकल बल्लेबाज है, कंसिस्टेंट स्कोरर है। रिसेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे थे, बट लास्ट के तीन मैच में दो मैच में अच्छा स्कोरिंग किया हुआ है। और इनकी टीम अगर चेस करेगी तो हो सकता है मैं ट्रैक्टर की जगह इनको ही ले लूँ। अगर इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करेगी तो हो सकता है मैं ट्रैक्टर को लेके जाऊँ, क्योंकि ट्रैक्टर फिर ज़्यादा भरोसेमंद रहेंगे, क्योंकि फर्स्ट बल्लेबाजी में इनकी बल्लेबाजी भी अच्छी खासी आएगी और स्कोरिंग करने की क्षमता ट्रैक्टर के पास भी है, कंसिस्टेंट स्कोरिंग करने की। हालांकि इन्होंने भी रिसेंटली उतना अच्छा स्कोरिंग नहीं किया, बट हाँ टैलेंट है बंदे में, ये अच्छा स्कोरिंग कर सकते हैं, इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है। बालबिरनी चेजिंग में हम इनकी जगह ले लेंगे। उसके अलावा जजाई, ये भी थोड़े से हिट और मिस टाइप के प्लेयर, बट मैं ज़्यादातर इन पर भरोसा कर लेता हूँ, क्योंकि अगर ये बीस गेंदे भी खेल गए तो आराम से तीस पैंतीस रन बना के चले जाते हैं, जिसकी वजह से मैंने इनको अपनी टीम में रखा हुआ है। और आप चाहें तो इनको हटा सकते हैं, लेकिन इनकी जगह पे कोई और अच्छा ऑप्शन भी नहीं है, क्योंकि बात आती है शाहिदी की तो ये तो खेल नहीं रहे। गनी तो इनका डिसप्रमोशन हो जाता है, जैसे अगर इनकी टीम को अच्छी शुरुआत मिल जाती है तो इनको प्रमोट डिसप्रमोट कर दिया जाता है, विकेट जल्दी गिरता है तो प्रमोट किया जाता है। अगर इनका बैटिंग क्रम फिक्स रहता तो ये कंसिस्टेंट प्लेयर है जो कि कंसिस्टेंटली स्कोर करने के लिए जाने जाते हैं, तो मैं इनको ज़रूर सजेस्ट करता, बट अभी रिस्की हो गए हैं क्योंकि बैटिंग पोजीशन फिक्स नहीं है। Same thing goes for Ibrahim Zadran, अगर जल्दी विकेट गिरेगा तो ये नहीं आएंगे और लेट विकेट गिरेगा तो इनको प्रमोशन मिल जाएगा एनी टाइम फॉर हिटिंग। तो ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखना, ये दोनों थोड़े रिस्की पिक रहेंगे, लेकिन अगर आपने सिचुएशन को भांप के टीम बनाया है तो ये आपके लिए अच्छी चॉइस हो रहेंगे, हो सकते हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन।
यानी कि जल्दी विकेट गिरेगा तो गनी को लेना, आपका अगर कॉम्बिनेशन ऐसा है तो, और अगर आपके कॉम्बिनेशन में लेट विकेट गिर रहा है तो जदरान को, इब्राहिम जदरान को। मोहम्मद नबी यहाँ से मस्त पिक रहेंगे क्योंकि कुछ ओवर गेंदबाजी प्लस लास्ट में आके बल्लेबाजी है। डॉकरेल ने अभी अच्छी बल्लेबाजी की है, बट लास्ट दो मैचेस से गेंदबाजी डाल नहीं रहे हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। तो अगर ये गेंदबाजी डालते तो मैं इनको ज़रूर ले लेता, क्योंकि लास्ट में आके बल्लेबाजी इनकी आई जाती है और अच्छी बल्लेबाजी कर लेते हैं। हालांकि ये उतना कंसिस्टेंट नहीं लेते हैं, नहीं रहते हैं बल्लेबाजी से, लेकिन अभी बल्लेबाजी अच्छी कर रहे हैं, फॉर्म में है, ठीक है, तो वो चीज़ रहता है। लेकिन गेंदबाजी नहीं डाल रहे तो मैंने इनको नहीं लिया है। और कर्टिस कैम्पर का गेंदबाजी का कंफर्म नहीं रहता, कभी डालते हैं तो कभी नहीं डालते, तो कभी तीन ओवर डाल के चले जाते हैं, बल्लेबाजी में भी कभी डिश नीचे ऊपर हो जाते हैं, तो थोड़ा सा एक रिस्की पिक रहेगा क्योंकि इनकी टीम इनको किस तरीके से यूज़ कर रही है ये वही जानते हैं, हम लोग की समझ से बाहर है। तो अभी के लिए मैंने इनको नहीं लिया, हाँ, लेकिन इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करेगी तो कर्टिस कैम्पर को आप ले सकते हो। उसके अलावा मैंने डिलानी को लिया हुआ है। देखो डिलानी अभी चार ओवर पूरी गेंदबाजी डाल रहे हैं तो मैंने इनको लिया है। सिमी सिंह ऐड तो हुए हैं लेकिन क्या अवेलेबल है या नहीं है ये चीज़ पे डाउट है। अगर ये चीज़ अवेलेबल होते हैं तो मैं इनके बारे में सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। और अगर मैं इन शॉर्ट आपको बताऊं तो ये अपनी टीम के लिए एक्सपीरियंस और विकेट टेकिंग गेंदबाज है, लेकिन अभी देखना पड़ेगा क्या ये खेलते हैं कि नहीं, ठीक है। डिलानी चार ओवर पूरी गेंदबाजी डाल रहे हैं तो इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है, बल्लेबाजी भी आ सकती है, उसमें भी कुछ रन ये बना सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे ऑल बॉलिंग सेक्शन से तो रशीद खान भले ही अभी विकेट लेस गए हों बट इनको आप छोड़ नहीं सकते हो स्मॉल लीग में। हाँ, जो लोग थोड़ा सा कम अमाउंट वाला लीग खेलते हैं वो लोग छोड़ सकते हैं, बट जैसे हम लोग हैं तो वो थोड़ा रिस्की हो जाता है, तो आप लोग छोड़ सकते हो जो लोग थोड़ा कम अमाउंट का लीग खेलते हैं। अदरवाइज़ देखो विकेट टेकिंग बॉलर है, एनी टाइम विकेट लेके जा सकते हैं, इसलिए हम इन पर रिस्क नहीं ले सकते इनको छोड़ के, ठीक है। अब हम बात करें यहाँ पे मार्क अदेयर की, तो इनको भी मैंने लिया हुआ है और मस्ट पिक रहेंगे। फर्स्ट इनिंग में अगर इनकी टीम की गेंदबाजी आएगी तो डेथ में गेंदबाजी डालते हैं और रन्स भी बनाने के लिए जाने जाते हैं। मुजीब रहमान ने अच्छी बॉलिंग की है और आप इनको ले सकते हो अपनी टीम में क्योंकि ये विकेट टेकिंग बॉलर है। इधर कुछ पहले इनका फॉर्म अच्छा नहीं था, ओवर भी कट रहा था तो वो एक रिस्क बढ़ जाता था, लेकिन अभी क्या है कि ओवर भी पूरे मिले, विकेट्स भी निकाले, तो कॉन्फिडेंस बूस्ट हुआ होगा, अच्छे बॉलर है। और अफगानिस्तान की टीम अगर मतलब वो करेगी, आ, इनको अगर मतलब प्रेशर में डालेगी या फिर इन पे डोमिनेट करेगी तो डेफिनेटली फिर इनको विकेट्स मिलने वाले हैं। तो बट हम सबको तो नहीं ले पाएंगे, डेट्स वाई मैंने इनको छोड़ दिया है। अकॉर्डिंग टू सिचुएशन हम देखेंगे कि इनको लेना है कि नहीं। अभी के लिए नवीन उल हक चाहे कोई भी नहीं हो मस्ट पिक रहेंगे क्योंकि विकेट टेकिंग बॉलर है। फर्स्ट इनिंग में तो अगर इनकी टीम की बॉलिंग आती है तो आप इनको वीसी भी कर सकते हो क्योंकि डेथ में आएंगे। जोशुआ लिटिल अगर आयरलैंड की टीम पहले गेंदबाजी डालेगी तो मस्ट है पिक, अदरवाइज आप इन्हें छोड़ छोड़ने का रिस्क ले सकते हो। एंड then आप लोग मुजीब को ले सकते हो या फिर जैसा मैंने आपको बताया कि आप कैंपर को ले सकते हो अगर आपको आयरलैंड का एक एक्स्ट्रा प्लेयर लेना है तो, या फिर जो सबसे बड़ा रिस्क फारूकी, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में ये डेथ में आएंगे और विकेट टेकिंग बॉलर है। बट लास्ट मैच में इनका ओवर कट गया था, वही चीज़ जो मेरे को कन्फ्यूजन है, क्या ये इंजर्ड थे, क्योंकि मैंने मैच नहीं देखा था, लाइव मैं द हंड्रेड का मैच देख रहा था। उसके अलावा ये जो फारूकी हैं इनको लास्ट मैच में ओवर नहीं दिया गया था। एक ही रीज़न ये भी हो सकता है कि या तो इंजर्ड थे या फिर इनकी टीम ऑलरेडी वो मैच जीत गई थी, तो हो सकता है वो लोग ऐसे ही पार्ट टाइमर को चांस दे रहे हों, ठीक है। वो चीज़ है अभी के लिए जैसे भी होगा, अगर इंजर्ड होंगे तो नहीं खेलेंगे फिर, और खेलेंगे फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग आएगी तो ये ठीक पिक रहेंगे, अदरवाइज जोशुआ लिटिल, मुजीब रहमान आपके लिए एक ट्रंप पिक रहेंगे। फिनो हैंड और जी में, ये दोनों आपके लिए ट्रंप पिक रहेंगे, खास करके मिनी जीएल में। फिनो हैंड और जीहू में दोनों रन्स भी बनाने के लिए जाने जाते हैं और अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग भी डाल रहे थे। नीचे और कोई ऑप्शन है नहीं जो कि खेल रहा हो, ठीक है। तो दोस्तों जो अभी के लिए टीम हो रही है कुछ इस प्रकार से है। मैंने कप्तानी दी है नबी को, वाइस कप्तानी टकर को दिया है, क्योंकि देखो विकेट कीपिंग और स्कोरिंग भी कर रहे हैं ठीक ठाक, तो इनको लिया हुआ है। यहाँ पे आपके पास अदर गुड ऑप्शन में रशीद खान और मार्क अदेयर हैं। रशीद खान को किसी भी किसी भी टाइम कर सकते हो और मार्क अदेयर फर्स्ट बॉलिंग में आप इनको भी कप्तान वाइस कप्तान कर सकते हो। ये स्मॉल लीग की बात कर रहे हैं। ग्रैंड लीग में आप लोग जजाई, गुरबाज और पॉल स्टर्लिंग को जरूर ट्राई कर लेना as a captain as a vice captain. Trump pick के तौर पे पॉल स्टर्लिंग, गनी, इब्राहिम जदरान और जीहू में, इवन फिनो हैंड को भी ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में या स्मॉल लीग में एज ए ट्रम्प पिक के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी ये टीम है, इसमें कुछ भी चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है। तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। Thank you so much दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए, और जय हिंद। मिलते हैं अगली वीडियो में। हाँ, फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाना। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you.